Hello friends, welcome back to my channel Golu ki Saoji Rasoi. आज हम एक सब्जी बनाने वाले हैं, बहुत ही टेस्टी, बहुत आसान तरीके से, और वो भी सब्जी बनेगी पत्तागोबी से। आपने पत्तागोबी की सब्जी तो बहुत बार बनाई होंगी, एक बार इस तरीके से भी बना के देख लेना, बहुत ही टेस्टी लगती है और सबको बहुत पसंद भी आएगी। तो चलो बनाते हैं। उसके लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम पत्तागोबी ली हुई है और इसको मैं बड़े-बड़े साइज में यहाँ पे काट रही हूँ क्योंकि मुझे इसको चॉप करना है। तो मैं ये सारे पीसेस अभी चॉपर में डाल दूँगी। ये देखो, ये मैंने चॉपर में डाल दिए हैं। अब इसको मैं चॉप कर लूँगी अच्छे से, क्योंकि हमें एकदम बारीक ऐसे पत्तागोबी चाहिए। ये देखो, ये हमारी पत्तागोबी अच्छे से बारीक हो सक, हो चुकी है। देखो, इतनी बारीक हमें चाहिए। ये अब मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी एक बाउल में। इसके बाद मैं इसमें मिला रही हूँ थोड़ा सा नमक, एकदम थोड़ा सा ही नमक डाला है। और ये नमक को पत्तागोबी में अच्छे से मिक्स करके ये पत्तागोबी को अभी मैं 10 मिनट के लिए ऐसे ही ढक के रख दूँगी। पत्तागोबी तैयार होगी तब तक के हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मसाले के लिए लिए हुए है दो छोटे साइज के टमाटर, जो दो छोटे साइज के प्याज, थोड़ा सा अदरक और सात आठ लहसुन की कलियाँ। ये सारे मैं अभी मिक्सर के पॉट में डाल रही हूँ क्योंकि हमें इसका एक पेस्ट तैयार करना है। इसके साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ धनिया। तो यहाँ पे जो धनिया मैंने लिया है वो डंडी के साथ ही लिया हुआ है, एकदम पत्ते पत्ते नहीं लिए हुए हैं। अब इसको मैं अभी बारीक पेस्ट कर लूँगी। ये देखो, ये हमारा मसाला तैयार हो चुका है। ऐसे ही हमें बारीक पेस्ट चाहिए। चलो अब इसको बाजू में रख देते हैं। ये पत्तागोबी जो हमने रखी थी वो अभी तैयार हो चुकी है, तो इसमें पानी तैयार हुआ है, तो हम ये पानी अच्छे से निचोड़ लेंगे। ऐसे ही ये पूरे पत्तागोबी का हमें पानी निकाल लेना है। अगर इसमें पानी ज़्यादा रहेगा तो सब्जी अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए हमें ये पानी निकाल लेना है। ये पानी निकल चुका है अच्छे से पूरा। इस पानी को आप आटा गूंथने के लिए यूज़ कर सकते हो। अभी ये पत्तागोबी मैं डाल रही हूँ फिर से मिक्सिंग बाउल में।
अब हम इसमें डाल रहे हैं बेसन। तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच बेसन इसमें डाल दिया है और उसके साथ ही इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कॉर्नफ्लावर। अभी इसमें मसाले डालते हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी स्वादानुसार नमक। पत्ता गोभी में पहले से नमक डाला हुआ है, इसलिए इसमें थोड़ा सा कम ही नमक डालना है। उसके साथ ही इसमें जाएगा आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच जीरा पाउडर। अब इसको मैं हाथ से अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ऐसे ही हाथ से इसको मिक्स कर लेना है ताकि पूरे मसाले ऐसे मिक्स हो जाए। और इसको हमें एक ऐसे टाइट डो के जैसे बनाना है। तो इसमें पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। देखो ये थोड़ा सा इसे ये बनाने के बाद ऐसे लग रहा है कि इसके, इसमें पानी ज़्यादा है, तो इसमें थोड़ा सा बेसन हम फिर से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच बेसन फिर से डाल दिया है। अब इसको मैं फिर से मिक्स कर लूँगी और इसका हम डो तैयार कर लेंगे। ये देखो, ये हमारा मिक्सचर अच्छे से तैयार हो चुका है। अभी हमें इसके बनाने हैं बॉल्स। तो मैं थोड़ा थोड़ा लेके एक छोटे पेड़े के आकार के बॉल्स तैयार करके हम रख देंगे। ऐसे ही इसके बॉल्स तैयार करके हम रख देंगे। अगर इसमें पहले से पानी रहता तो इसमें बेसन ज़्यादा लगता और सब्जी भी अच्छी नहीं लगती, इसलिए मैंने पहले पत्ता गोभी में नमक मिलाकर उसका पानी निकाल लिया था। ये देखो, ऐसे ही बॉल हमें तैयार करके रख देने हैं। ये हमारे बॉल्स तैयार हो चुके हैं। अभी हमें इसकी सब्जी बनाना है, तो चलो बनाते हैं। उसके लिए मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तेल जब अच्छे से गरम हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे ये बॉल्स। ये बॉल्स हमें एकदम धीमी आंच पे तलना है। अगर बड़ी आंच होगी तो अंदर से पकेंगे नहीं, इसलिए इसको एकदम धीमी आंच पे हम धीरे धीरे ब्राउन होने तक के पका लेंगे। ये देखो, ये पूरे बॉल्स मैंने इसमें डाल दिए। मेरे इस, एक इसमें पूरे बॉल्स आ गए तो मैंने डाल दिए। अभी इसको चम्मच चलाते हुए ब्राउन होने तक के हम इसको पका लेंगे।
ऐसे ही इसको अलट पलट करके अच्छे से हम पका लेंगे। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। और कोई मेहमान आए तो भी आप ये सब्जी बना सकते हो, सबको बहुत पसंद आएगी। ये देखो, ये बॉल्स अच्छे से ब्राउनिश हो चुके हैं, मतलब ये अच्छे से पक चुके हैं। अभी हम इसको निकाल लेंगे। ये निकालने के बाद इसमें ये तेल रह गया है, लेकिन इतना ज़्यादा तेल हमें नहीं चाहिए सब्जी के लिए, इसलिए मैं इसमें से आधा तेल निकाल के रख दूंगी और उसी तेल में मैं सब्जी बनाने वाली हूँ। ये देखो, ये इतने तेल में हम सब्जी बनाएंगे। तो तेल तो वैसे भी गर्म ही है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये एक कर्णफूल, एक बड़ी इलायची, कलमी और दो लवंग। इसको तेल में डाल दिया। अब मैं इसी में डाल रही हूँ एक चम्मच जीरा। अब हम इसमें डाल देंगे ये मसाला। तो मसाला जब भी हम डालेंगे तो गैस एकदम कम कर लेना, क्योंकि इसमें पानी रहता है तो वो तड़कने लग जाता है और उड़ता है, इसलिए इसका गैस कम करके मसाला इसमें डाल देंगे। ये मसाले को अभी हम अच्छे से मिक्स करके पाँच मिनट तक के ढक के पकने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे मसाले। देखो, ये मसाला थोड़ा सा पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे और मसाले इसमें। तो इसमें अभी हम डालेंगे पहले एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, स्वादानुसार नमक, और ये मैंने एक चम्मच कसूरी मेथी ली है, वो मैंने क्रश करके इसमें डाल दी है। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसको ऐसे ही मिक्स करके मैं ढक के इसको पाँच मिनट के लिए फिर से पकने दूंगी।
पाँच मिनट हो चुके हैं, मसाले ने भी तेल छोड़ दिया है, मतलब ये मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे करी के लिए पानी। तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ डेढ़ ग्लास पानी। अगर आपको करी ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा पानी डाल दें। ये पानी मैंने डाल दिया इसमें डेढ़ का, डेढ़ ग्लास। अब इसको मैं उबली आने के लिए छोड़ दूँगी। ये करी को उबली आ चुकी है। अब हम इस स्टेज में इसमें डालेंगे हरा धनिया। मैंने बारीक काट के हरा धनिया रख दिया था, वो इसमें डाल दिया है। और इसमें मैं डाल रही हूँ अभी एक छोटा चम्मच गरम मसाला। इससे सब्जी की टेस्ट बहुत ही अच्छी आएगी। अब इस स्टेज में हम इसमें डाल देंगे वो बॉल्स जो हमने तैयार करके रखे थे। एक एक बॉल मैं इसमें डाल रही हूँ। ये पूरा डालने के बाद इसको हमें दो तीन मिनट तक ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है। दो तीन मिनट में ये पक जाएंगे। ये देखो, ये बॉल्स इसमें अच्छे से पक चुके हैं और हमारी करी भी अभी थोड़ी गाढ़ी हो चुकी है, मतलब ये सब्जी एकदम रेडी है। मस्त दिख रही है और खुशबू भी बहुत ही बढ़िया आ रही है। ये बॉल्स भी अच्छे दिख रहे हैं। ये बन गई हमारे पत्ता गोभी की मसाले वाली सब्जी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है, सबको पसंद भी बहुत आएगी और बनाना भी एकदम आसान है। ये करी अभी पतली लग रही है, लेकिन जब ये ठंडी हो जाएगी तो करी और गाढ़ी हो जाएगी। तो आप भी ये रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। Thank you.